अक्सर सिजेरियन के बाद टाको में दर्थ होना, खुशली होना और टाको के आसपास सुन्नेपन होना बहुत कॉमन है तो पूल का By The Woman, For The Woman में मैं हूँ डॉक्टर वंदना और आज हम बात करेंगे कि सिजेरियन डिलेवरी के बाद टाको में दर्थ क्यों होता है, कब तक दर्थ होता है और दर्थ होने पर क्या करें दूसरा सवाल टाको में खुशली क्यों होती है, यदि खुशली हो रहे है तो उससे कैसे बचे और तीसरा सवाल टाको बली जगा पर सुन्नेपन क्यों आता है और उसका क्या हल है तो हमारा सबसे पहला सवाल कि सेजेरियन के बाद टाको में दार्द क्यों होता है तो सेजेरियन एक मीजर ओपरेशन माना जाता है और इसमें कमर के निचले भाग में spinal anesthesia देगर सुने कर दिया जाता है इसके बाद abdomen के lower part में transverse incision दिया जाता है इस incision में muscles तो काटते ही हैं इसके साथ blood vessels और nerves भी कट जाती है क्योंकि muscles के पूरे ही भाग में muscles के साथ nerves और blood vessels भी राती है और इन ही nerves के कटने के कारण incision वाले एरिया में दर्द होता है जनरली या दर्द scissorine के कुष्टेनों तक राता है और इस दर्द को ठीक करने के लिए डॉक्टर आपको analgesic भी देती है जिन्हें आपको रग लगी जैसे advice किया गया है वैसे ही time to time लेना है और 10 या 15 दिनों में या दर्द भी ठीक हो जाता है यदि non-absorbable stitches हैं तो 9th day इन्हें भी remove कर देते हैं पर यदि absorbable stitches हैं तो उन्हें काटने की भी जरूरत नहीं होती है बस 9th day उनके corners काटने रहते हैं 5 to 90's में आपको hospital से भी discharge कर देते हैं जब आप घार आ जाती हैं और यदि हलका फूल का दर्द हो रहा है तो कोई बात नहीं यदि आपके operation को 40-45 दिन हो गए हैं और टाको में हलका दर्द है तो आप गर्ण पानी bottle में भरें और उसे bottle के कपड़े या टॉविल से लपिट लें और टाको वाली जगा पर 10-15 मिनिट तर उसे सिकाई कर सकती हैं ध्यान रखें कि बाटल का पानी इतना ज्यादा कर ना हो कि आप चल जाएं गर्ण पानी के bottle की जगा आप hot water bag भी इस्तमाल कर सकती हैं अब यदि आपको दर्द के साथ साथ जलन भी है और आपको ऐसर महसूस हो रहा है कि जैसे आपकी skin जल रही है और दर्द हो रहा है तो एक polythene में बाट भरें और उसे कपड़े से लपिट लें और इसके बाट टाको वाली जगा पर उसे फेरें दर्ट हीख हो जाएगा पर यदि सीवियर पेन है तो तरंट अपने गाइनोकलोजिस्ट को कंसल्ड करें अब हमारा दूसरा सवाल कि टाको में खुशली क्यों होती है और यदि खुशली हो रही है तो उसे कैसे बचें जब टाको में हीलिंग हो रही होती है तो वहां पर ड्राइनिस राती है और इसी गारण खुशली होती है यहां को खुशली बहुत जादा हुरी है तो सबसे ज़्या जो आपको ध compression हो सकता है इसलिए जब भी इचिंग हो एक साफ सौफ मरमल का कप्डा लें और उसे टाको वाली जगा पर हलके हाथों से फेर लें इसके लाबार आपको इभी सौफ्ट क्रीम या पैट्रोलियम चेली या फेर कोकुनाट ओईल अपने उंगलियों में लगाएं और चाहां आपको खुछली हो रही है वहाँ पर हलके हलके हाथों से सर्कुलर मोशन में लगाएं क्रीम, लोशन या कोकुनाट ओईल से इस्टेश लाइन में नमी बनी रहेगी जिसके कारण इजिंग में कमी आएगी अब हमारा तीसरा सवाल कि टाको वाली जगा पर सुनने पन क्यों आता है और इसमें क्या हल है तो जैसा कि मैंने पहले बताया है कि सेजीरियन एक मीजर ऑपरेशन होता है और इसमें मसल्स के सासथ नर्फ्स भी करती है इन नर्फ्स के कर जाने के कारण वहाँ पर सेंसेसन नहीं हो पाता है क्योंकि नर्फ्स का काम होता है हमारे सेंसेसन को हमारे प्रेंटा के लिए कर जाना और आमें असास दिलाना कि कोई चीज़ टच हो रही है और ऑपरेशन के समय जब ये nerves कट जाती है तो ये nerves हमारे brain तक sensation नहीं ले जा पाती है कि कोई चीज़ टच हो रही है और जिसके कारण हमें numbness फील होती रहती है समय के साथ ये numbness दीरे दीरे कम होती जाती है 6 महिने साल भार यार किसी किसी को 5 साल 10 साल का भी समय लग जाता है यदि आपको numbness ज्यादा फील हो रही है तो ऑप्रेशन के 40 दिनों के बाद में आप उस पर coconut oil से मसाज कर सकते हैं मसाज करने में आपको ध्यान रखना है कि मसाज बहुत हलके हाथों से करें अपने ऑउलियों की टिप पर coconut oil लगा लें और सर्कुलर मोशन में दीरे-थीरे इस तरह से मसाज करते जाएं मसाज करते समय बासीक बात का ध्यान रखना है कि मसाज आपको सर्कुलर मोशन में करना है और मसाज करते समय बिल्कुल बिप्रेसर नहीं देना है बिल्कुल हरके हाथों से आपको मसाज करने है तो आज हमने दिखा कि सेजरीन के टाकों में दर्द खुझली या नमनेस क्यों होती है और उसके बचाब के लिए हम क्या कर सकते हैं पर कई बार मैं लाएं आपरेशन के कई सालों के बाद भी टाकों में दर्द की कंप्लेंड करती हैं इस पेसली बर्साद के मौसा में जब बादल होते हैं तो इसके लिए परिशान ना हो या भी नॉर्मल ही है सेजरीन के समय जो नाफ्स कट जाती है बादल होने पार ये पिछली कड़ा होने पार ये कट्यों ही नाफ्स चार्ज होती है और इसके कारण दर्द होता है पर इसके लिए उच भी नहीं किया जा सकता है, यह दौरत खुस्सा में तक होगा, इसके बाद अपने आप भी ठीक हो जाता है सेसेरियन के बाद टापो की देख़ाल कैसे करें, इसके लिए आप मेरा वीडियो सेसेरियन के बाद टापो की देख़ाल देख सकते हैं जिसके लिक मैंने description box में देती है health related किसी भी inquiries या inquiries के लिए आप मेरे comment box में जाकर comment कर सकते हैं या Instagram या Facebook पर भी message कर सकते हैं next video में हम फिर मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद